जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है VJ ONLINE CLASSES में। Guys very good morning all persons, all human beings. तो गाइस देखते हैं 11th क्लास ज्योग्राफी चैप्टर नंबर 7 के long answer type question answer. तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका गाइस, आपदाओं से क्या तात्पर्य है, इनका वर्गीकरण कीजिए। आपदा का अर्थ, तो आंसर देखते हैं हम, आपदा का अर्थ। ठीक है गाइज, और प्लीज़ गाइज जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल प्रेस कर लें ताकि सारे नोटिफिकेशन सबसे जल्दी और सबसे पहले आपको मिल जाएं। ठीक है गाइज, वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छी लगती है तो please guys like and share. तो गाइज चलते हैं आपदा का अर्थ। आपदा प्राकृतिक एवं मानवीय प्रक्रियाओं द्वारा उत्पन्न वह स्थिति है जो व्यापक रूप से मनुष्य एवं अन्य जीव जंतुओं की सामान्य जीवनचर्या में भारी व्यवधान डालती है। ठीक है गाइस, इसके कारण संपत्ति की भारी क्षति ही नहीं होती बल्कि अनेक लोग काल कल्पित भी हो जाते हैं। इसलिए आपदाओं को सभ्यता का शत्रु कहा जाता है। जो आपदाएं आती हैं, जो सभ्यताएं होती हैं, उनका शत्रु कहा जाता है। सभ्यता मीन्स होता है जो जहाँ जन्म लेती है, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है गाइज, हड़प्पा सभ्यता, तो ये सब नदियों के किनारे विकसित हुए हैं। अगर कोई आपदा आ गई तो ये सारी सभ्यताएं खत्म हो जाती हैं। जैसे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, बेबीलोन, नील नदी घाटी की सभ्यताएं। ठीक है गाइज, एग्जाम्पल 4। डीपली क्वेश्चन आता है guys, I S P C S ऑल कंपटीशन एग्जाम, railway S S C, यानी कि मोहनजोदड़ो सभ्यता का विकास किसने किया, बेबीलोन सभ्यता का विकास किसने किया, नील नदी घाटी की सभ्यता की खोज किसने की। ठीक है गाइज, तो डीपली आज इतिहास की विषय वस्तु बन गई हैं और ये सब इतिहास की विषय वस्तु बन गई हैं। प्राकृतिक आपदाएं कभी-कभी इतनी त्वरित या आकस्मिक होती हैं कि इनसे संभल पाना कठिन हो जाता है। जब इनका प्रभाव विकसित हो जाता है तो समूचा राष्ट्र आक्रांत हो जाता है। विश्व बैंक के अनुसार, विश्व बैंक के अनुसार आपदाएं अल्प, अल्पावधि की असाधारण घटना है जो देश की अर्थव्यवस्था को गंभीर रूप से अस्त व्यस्त कर देती हैं।
आपदाएँ देश की अर्थव्यवस्था को नहीं बल्कि सामाजिक व जैविक विकास की दृष्टि से भी विनाशकारी होती हैं। ठीक है गाइज, आगे देखते हैं। और प्लीज़ गाइज आप अपने नोट्स बनाते रहें, अच्छे से तैयारी करते रहें। ऐसा नहीं है जो मैं आपको दे रहा हूँ उसी लैंग्वेज में आप लिखें, आप डाटा सेम लिखेंगे, लैंग्वेज में आप अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है गाइज, क्वेश्चन का आंसर अपनी लैंग्वेज में ज़्यादा से अच्छा लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छे मार्क्स और अच्छा माना जाता है। ठीक है गाइज, तो चलते हैं। आपदा एक अनैच्छिक घटना है जो बाह्य शक्तियों के कारण मनुष्य के नियंत्रण में नहीं है। आपदा की चेतावनी तुरंत नहीं मिलती, यह थोड़े समय के बाद मिलती है। तब तक आपदा आ चुकी होती है, बचाव का समय कम मिलता है, जिससे ज्ञान एवं माल की व्यापक हानि होती है, संकटकालीन परिस्थिति उत्पन्न हो जाती है। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं आपदाओं का वर्गीकरण। तो क्लासिफिकेशन ऑफ यानी कि आपदाएँ। आपदाओं से शक्ति से निपटने के लिए उनकी पहचान वर्गीकरण की एक प्रभावशाली कदम समझा जाता है। आपदाएँ सामान्यतः दो बृहत वर्गों में बांटी जाती हैं, यानी कि दो प्रकार की आपदाएँ होती हैं, प्राकृतिक आपदाएँ और मानवकृत आपदाएँ। मानव मीन्स मनुष्य द्वारा जो आपदा का निर्माण किया जाता है, और एक प्राकृतिक आपदाएँ जो आती हैं तो वायुमंडलीय, इसके अंतर्गत बर्फानी तूफान। तो देखिए वायुमंडलीय जो है बर्फानी तूफान, तंडित झंडावात, टार्नेडो, कटिबंधीय चक्रवात, ये सब आते हैं। सूखा, पाला, लू, शीतलहर को सम्मिलित किया जाता है, वायुमंडलीय आपदाएं हुई। ठीक है गाइस, लू चलती है जब गर्मी के महीने में, गर्मी के दिनों में, तो गाइस बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है और लू हमारे शरीर को जलाकर रख देती है। वैसी तूफान आते हैं, तंडित झंझावात आते हैं, टार्नेडो, उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं, सूखा, पाला, सूखे से हमारी फसल सब नष्ट हो जाती हैं और हम खाने के लिए भी कुछ नहीं उगा पाते हैं। वैसे नेक्स्ट आ गया भौमिक। इसमें स्थल मंडलीय आपदाएं शामिल हैं भौमिक में, यानी कि ज़मीन से संबंधित, जैसे भूकंप आना, ज़मीन में भूकंप आना, भूस्खलन होना यानी कि मिट्टी का कटाव होना, ज्वालामुखी यानी कि ज्वालामुखी उत्पन्न मृदा अपरदन, मिट्टी का कटाव होना, अवतलन आदि क्रियाएं भौमिक होती हैं। नेक्स्ट आ गया है जलीय। तो जलीय में देखते हैं यानी कि जलीय आपदा, जल के कारण उत्पन्न आपदाएं जलीय प्राकृतिक आपदाएं कहलाती हैं। इसके अंतर्गत बाढ़, ज्वार, महासागरीय घटनाएं, सुनामी सम्मिलित हैं। नेक्स्ट देखते हैं जैविक। पौधों के कीट पतंगे, फफूंद, बैक्टीरिया, वायरल संक्रमण, bird flu, dengue, malaria, plague आदि जैविक आपदाएँ हैं। तो ये कैसी आपदाएँ हुई? जैविक आपदाएँ। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं।
मानवकृत आपदाओं में से में वे सभी आपदाएँ आती हैं जो मानव की असावधानी या जानकारी होते हुए लापरवाही बरतने के कारण घटित होती हैं। इस प्रकार की आपदाएँ आकस्मिक व दीर्घ अवधि दोनों सामान्यताओं में घटित हो सकती हैं। दुर्घटना, जह, जहरीली गैसों का रिसाव, विभिन्न प्रकार की महामारियाँ, विभिन्न प्रकार के प्रदूषण, परमाणु विस्फोट, बम विस्फोट, आंतरिक गृह युद्ध, सांप्रदायिक दंगे, आतंकवाद मानवकृत आपदाओं के उदाहरण हैं। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, क्या प्राकृतिक आपदाएँ विश्वव्यापी होती हैं? यदि हाँ तो विश्व स्तर पर इन्हें रोकने के क्या प्रयास हैं? तो देखिए गाइस, सामान्यतः प्राकृतिक आपदाएँ, आंसर देखते हैं, विश्वव्यापी होती हैं, यानी कि वर्ल्ड विश्वव्यापी होती हैं। ये कहीं भी कभी भी अपने आगोश में जीव जगत को लेकर क्षतिग्रस्त कर सकती हैं, यानी कि किसी भी स्थान पर। जिस ढंग से प्रत्येक सामाजिक वर्ग इससे निपटता है वह अद्वितीय होता है, क्योंकि दो आपदाएँ न तो समान होती हैं न ही उनकी आपस में तुलना की जा सकती है। ठीक है गाइस, अतः विश्वव्यापी समुदाय आपदाओं से आज भी उतना ही भयभीत आक्रांत है जितना वह प्राचीन काल में था। वर्तमान में प्राकृतिक आपदाओं, यानी कि वर्तमान में जो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं, आपदाओं के परिणाम गहनता, बारंबारता और इसके द्वारा किए गए नुकसान बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है गाइस, इसका मुख्य कारण मानव जनसंख्या में वृद्धि होता है। मानव जनसंख्या में वृद्धि हो रही है तो मानव जनसंख्या जहाँ जहाँ बढ़ रही है तो आपदाएँ भी बढ़ रही हैं। ठीक है गाइस, जैसा आप देख रहे हैं जितनी जनसंख्या बढ़ रही है, घर में दस जने हैं तो दस गाड़ियाँ हैं, व्हीकल्स हैं, four wheeler, two wheeler, scooty, motorcycles या आपकी कार। ठीक है गाइस, और प्लीज़ गाइस एसी कम से कम यूज कीजिए, ये हमारे एटमॉस्फेयर को नुकसान पहुंचा रही है।
पर्यावरण सिद्धांतों के प्रति उदासीन होना भी इन विचारों की पुष्टि निम्नांकित सारणी से दी जाती है। तो देखिए सारणी, साठ वर्षों से बारह गंभीर प्राकृतिक आपदाओं का विभिन्न देशों में मरने वालों की संख्या दर्शाती है। सारणी देखते हैं इंडेक्स में। सत्तावन वर्षों से 1948 से 2005 प्राकृतिक आपदाओं से हुई मौतें। तो सोवियत संघ देखिए, रूस, चीन, रूस में भूकंप के द्वारा एक लाख दस हज़ार मौतें हुई। चीन में बाढ़ द्वारा सत्तावन हज़ार मौतें हुई। ठीक है गाइस, चीन बाढ़ तीस हज़ार मौतें। पूर्वी पाकिस्तान अब बांग्लादेश, पूर्वी पाकिस्तान अब बांग्लादेश के नाम से छत्तीस हज़ार। ईरान में भूकंप आया तो गाइस देखिए तीस हज़ार मौतें हुई उन्नीस सौ अड़सठ में। पेरू भूकंप छियासठ हज़ार सात सौ चौरानवे। पेरू देखते हैं उन्नीस सौ सत्तर में भूकंप छियासठ हज़ार सात सौ चौरानवे लोगों की मृत्यु हुई। पूर्वी पाकिस्तान और बांग्लादेश उष्णकटिबंधीय चक्रवात। भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवात से तीस हज़ार लोगों की जानें गईं। चीन भूकंप से सत्तर हज़ार यानी कि सात लाख लोगों की मृत्यु। ईरान में भूकंप द्वारा। United National Environmental Programme UNE उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार रिपोर्ट है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की न्यूज़ रिपोर्ट, भारत सरकार, नई दिल्ली। वास्तव वास्तव में आपदा पहुंचाई गई क्षति के परिणाम भूमंडलीय प्रतिघात और अकेले किसी राष्ट्र में इतनी क्षमता नहीं है कि वह इन्हें सहन कर सके।
उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राष्ट्र महासभा में इस मुद्दे को उठाया गया और मई उन्नीस सौ चौरानवे में जापान के योकोहामा नगर में आपदा प्रबंधन की विश्व कॉन्फ्रेंसिंग से औपचारिक रूप से मान्यता प्रदान की गई। बाद में इसी प्रयास को योकोहामा रणनीति अधिक सुरक्षित संसार के लिए कार्य योजना कहा गया। ठीक है गाइज, इसी प्रयास के अंतर्गत 1990-2000 के दशक को आपदा न्यूनीकरण अंतर्राष्ट्रीय दशक भी घोषित किया गया। 2004 में हिंद महासागर में आई सुनामी के बाद भारत सहित अन्य देशों ने सुनामी से बचने के चेन्नई में सुनामी सूत्र केंद्र स्थापित किया गया। आपदाओं के न्यूनीकरण एवं प्रबंधन के उपायों की एक योजना प्रस्तुत कीजिए। तो आपदाओं का न्यूनीकरण एवं प्रबंधन यानी कि आपदाओं का मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, प्रबंधन, ठीक है, मैनेजमेंट। यद्यपि आपदाएँ जीव जंतुओं के लिए सामान्य रूप से तथा मानव समुदाय के लिए विशेष रूप से संकटपन्न होती हैं, यानी कि संकट उत्पन्न करती हैं, परंतु प्राकृतिक संरचनाओं की दृष्टि से प्राकृतिक आपदाएँ कतिपय लाभदायक भी होती हैं। जैसे बाढ़ द्वारा बाढ़कृत मैदान का निर्माण, जिसकी मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है, पोषक तत्वों से युक्त होने के कारण अत्यधिक उपजाऊ होती है। ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने वाली राख, लावा काली मिट्टी का निर्माण करते हैं, जो कपास के लिए, कृषि के लिए आवश्यक है। ठीक है गाइस, भूमिगत जल के प्रभाव अवरोध से जलभर एक्वीफायर परंपरागत शैल की परंपरा जिसमें जल भरा रहता है निर्माण हो जाता है। उन्हीं क्षेत्रों में जलापूर्ति में सहायक है। इस प्रकार प्राकृतिक आपदाएँ एक और प्रकृति की वरदान है तो दूसरी ओर मानव की असावधानी और प्रकृति विरुद्ध कार्यों में वृद्धि के कारण मानव समुदाय के लिए बड़ी, बहुत बड़ा अभिशाप है। इसलिए प्राकृतिक और मानव जनित दोनों ही प्रकार की आपदाएँ जन धन की क्षति के दृष्टि से अत्यंत कष्टकारी स्थिति उत्पन्न कर देती हैं। अतः मानव हित में आपदाओं के न्यूनीकरण एवं प्रबंधन महत्वपूर्ण है। प्रबंधन के लिए निम्नलिखित तीन योजनाएँ बनाने की आवश्यकता है। आपदा पूर्व प्रबंधन योजना, टू नंबर आपदा के समय प्रबंधन योजना, आपदा के पश्चात प्रबंधन योजना, आपदा पूर्व प्रबंधन योजना।
आपदा के समय प्रबंधन योजना। आपदा के समय प्रबंधन के समय अभिप्राय है कि आपदा दौरान प्रभावित क्षेत्रों में पहुंचकर बचाव कार्यों को तत्काल शुरू किया जाए। प्रभावित मानव समुदाय की विभिन्न प्रकार से सहायता की जाए। अवधि में मुख्य ध्यान खोज, बचाव, राहत सामग्री के रूप में प्रबंधन एवं वितरण दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपदा के पश्चात प्रबंधन योजना। आपदा के पश्चात प्रबंधन, पुनर्वास, पुनर्लाभ, विकास कार्यों से संबंधित बातों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। समय नीति निर्धारकों की अहम भूमिका होती है, जिन्हें वर्तमान में हुई आपदा से क्षतिपूर्ति को पूरा करने के लिए उचित वितरण प्रणाली के साथ साथ मानक तकनीकों के अनुसार ही विकास कार्यों को पूरा करना चाहिए। इसी अवसर पर आपदा पूर्व प्रबंधन के समय स्थापित वित्तीय आपदा कोष तथा जोखिम स्थानांतरण संस्थाओं, बीमा कंपनी के पूरा उपयोग करते हुए राहत पुनर्वास कार्यों में सहयोग प्रदान करना होता है। आपदा निवारण हेतु आपदा न्यूनीकरण प्रबंधन को न केवल जीवन के अंग के रूप में बल्कि आवश्यक जीवन रक्षा कौशल के रूप में अप, अपनाकर अपनी अपने प्रियजनों की सुरक्षा के लिए तत्पर रहना चाहिए। भूकंप क्यों आते हैं? तो भूकंप क्यों आते हैं गाइस, इसमें गहनता से क्षेत्र बताए गए हैं। आपदा से होने वाली क्षति किस प्रकार न्यूनतम किया जा सकता है, तो देखते हैं गाइस इसका आंसर। भूकंप हमारी पृथ्वी गतिशील सक्रिय है। इसके सभी ऊपरी सतह क्रस्ट का निर्माण विशाल पृष्ठीय प्लेटों से हुआ है। विशाल प्रस्तरीय प्लेटों के क्षतिग्रस्त यानी कि सामान्य कारण से हुआ है। शांत प्रकृति के भीतर मेटल में उत्पन्न संवहन तरंगों के कारण निरंतर होते रहते हैं, कहीं परस्पर टकराते हैं, प्रसारित होते हैं। पृथ्वी पर कंपन उत्पन्न होने से भूकंप आते हैं। अतः भूकंप का प्रमुख कारण है पृथ्वी की प्लेटों का गतिशील होना। तो भूकंप का जो प्रमुख कारण है गाइस, आपका डीपली क्वेश्चन आ जाएगा, यानी कि भूकंप का प्रमुख कारण है, तो चार ऑप्शन बन जाएँगे, तो जिसमें से होगा पृथ्वी की प्लेटों का गतिशील, ठीक है, होना, यानी कि गतिशील आपस में टकराना, ये भूकंप का सबसे बड़ा कारण बनती है।
भारत के भूकंपीय कटिबंध क्षेत्र वितरण वितरण को देखते हैं तो राष्ट्रीय भूभौतिक प्रयोगशाला, भारतीय भू सर्वेक्षण, मौसम विज्ञान विभाग कुछ समय पूर्व बनने राष्ट्रीय प्रबंधन संस्थान ने भारत में आए 1200 भूकंपों को गहन विश्लेषण के आधार पर देश को निम्नलिखित भूकंपीय क्षेत्रों में जोन में बांटा है। तो भारत को पाँच भूकंपीय क्षेत्र जोन में बांटा गया है। नंबर एक है, वर्तमान में भारत को चार भूकंपीय क्षेत्रों में रखा गया है, zone first, zone two, zone अत्यधिक क्षतिग्रस्त जोखिम क्षेत्र जोन फोर, फाइव, इसमें भी हिमालय पर्वतीय श्रेणी, नेपाल, बिहार सीमावर्ती क्षेत्र, उत्तरी उत्तराखंड, देश के पूर्वोत्तर राज्य, प्रायद्वीपीय अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो उत्तराखंड जोन फाइव में आता है, यानी कि अत्यधिक जोखिम क्षेत्र है, ये डेंजर जोन में आता है भूकंप। उत्तराखंड जो है भूकंप की दृष्टि से डेंजर जोन में है। अधिक क्षतिग्रस्त जोखिम क्षेत्र जोन फोर, इसके अंतर्गत जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिमी दक्षिणी भाग उत्तर प्रदेश के बिहार, उत्तरी मैदानी भाग पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सम्मिलित है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, मध्यम क्षति जोखिम क्षेत्र जोन थर्ड, इस क्षेत्र का विस्तार उत्तरी प्रायद्वीपीय पठार पर अधिक है। निम्न क्षति जोखिम क्षेत्र जोन सेकंड, इसके उत्तर पश्चिमी राजस्थान, मध्य प्रदेश का उत्तरी भाग, पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी ओडिशा प्रायद्वीप के अंतर्गत भाग शामिल हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अति निम्न क्षति जोखिम क्षेत्र जोन नंबर एक। भारत भूकंप कटिबंध भारतीय मानक संस्थान के अनुसार तिरानवे छः छिहत्तर से चीन, पाकिस्तान, तिब्बत, नेपाल, भूटान, अजमेर, जयपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, पटना, नेपाल, शिमला, दिल्ली, अमृतसर, श्रीनगर, यानी कि ये सब क्या हैं, भूकंप क्षेत्र हैं। ठीक है गाइस, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है आपके, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह, तिरुवनंतपुरम, जब हम मैप की रीडिंग करते हैं तो सबसे पहले उसकी इंडेक्स देखेंगे गाइज। भूकंप कटिबंध क्षेत्र देखिए, वी यानी कि उच्चतम भूकंप क्षेत्र, उच्च भूकंप, मध्य भूकंप, न्यून भूकंप, न्यूनतम भूकंप। ठीक है गाइज, तो ये इंडेक्स के द्वारा देखते हैं हम कि इंडेक्स क्या कह रही है, तो वैसी मैप में हम रीडिंग करते हैं। ठीक है गाइज, आगे चलते हैं। भारत भूकंप संभावित क्षेत्र जोन। तो भूकंप आपदा से सुरक्षा के उपाय। भूकंप आपदा से सुरक्षा के मुख्य उपाय निम्नलिखित हैं। भूकंप रोधी भवनों का निर्माण किया जाए, ऊंची इमारतों, बड़े औद्योगिक संस्थान, शहरीकरण को बढ़ावा न दिया जाए। ठीक है गाइज, जन सामान्य को भूकंप आपदा की जानकारी प्रदान किया जाए, सुरक्षा प्रशिक्षण दिया जाए। भूकंप के दौरान घर की छतें, दीवार, दरवाजे, खिड़कियों से दूर रहा जाए। यदि आप घर से बाहर हैं तो खुले मैदान में रहने का प्रयास करें, किसी भी पेड़ के नीचे, किसी भी दीवार के नीचे न जाएं। ऐसे समय पर घबराएं नहीं, साहस रखें, बिजली के खंभों, ज्वलनशील पदार्थों से दूर रहें। भूकंप नियंत्रण केंद्रों की स्थापना की जाए जिससे भूकंप संभावित क्षेत्रों में लोगों को सूचना पूर्व बताया जा सके। ठीक है गाइज, तो कुछ लॉन्ग क्वेश्चन आंसर और हैं, वो आपको करा दिए जाएंगे, मिल जाएंगे गाइज। ठीक है, और प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिसने नहीं किया है, बेल आइकन ऑल प्रेस कर लेना ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ठीक है गाइज, वीडियो को पूरा देखें, अच्छी लगती हैं लाइक एंड शेयर कीजिए गाइज दोस्तों में सभी में। आपको motivational news, all news, all G K G S provide होता रहेगा। ठीक है गाइज, तो जय हिंद, जय Bharat, have a nice day, all the best.